आप सभी को नमस्ते आए सुनते हैं आज का चमतकार मेरा नाम जहासी है और मैं खड़कपूर पश्चिम मंगाल में रहती हूँ आज सुबा के कॉन्फरेंस में भाग लेकर दीक्षा लेने के बाद शुरू से ही मेरे सर में कुछ हो रहा था बहुत दर्द और सुन जैसा लग रहा था मैं थोड़ी देर के लिए सो गई और जब उठी तो कुछ तो था जो अब नहीं रह गया था पर मैं समझ नहीं पाई क्या था आज सुबा अनुभवों को सुनते समय एक बहुत खुबसूरत शुन्य, शांती और नीस थब्दता थी मैं देख पा रही थी कैसे श्रीकलकी ने मेरे दिमाग की सरजरी कर दी थी और अब कोई विचार नहीं थे यहां तक जो भी हो रहा था उसे लेकर भी कोई विचार नहीं था केवल सब कुछ अनुभव कर रही थी पिछले भगवत साक्षातकार प्रक्रिया के समय मैं एक बेहत खुबसूरत स्थिती में हूँ मैं देख रही थी कि मेरे बच्चे उनी सब सित्यों का अनुभव करते हुए अपनी दादी के साथ खेल रहे थे जिस तरह के सित्यों का अनुभव मुझे हो रहा था पिछले एक हफ़ते से मेरी सास बिलकुल शान्त हो गई है हस्ती हैं जीवन का आनंद उठा रही है उन्हें बहुत उर्जा का अभास हो रहा है पहले वो अपने स्वास्ते को लेकर निरंतर शिकायत करती थी हमिशा नकरात्मक बोलती थी जीवन से असन तुष्ट थी अब वो पूरी तरह बदल गई है सच मानों मैं घर का वातवरन ही बदल गया है मेरे पती, बच्चे और सास पर्मनंद की सिती में रह रहे हैं और मारे घर जो भी आता है उसे भी ये पर्मनंद की सिती मिल जाती है कोटी कोटी धन्यवाज श्रीकल की